अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ बिहारी स्टाइल चिकन भुना मसाला की रेसिपी। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा ताकि कोई भी स्टेप आपसे मिस ना हो जाए। और आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है, चैनल पे फर्स्ट टाइम मेरी रेसिपी वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर ही मैंने लिया हाफ़ के जी चिकन और इसमें मैंने पचास ग्राम दही ऐड किया है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक छोटा चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैं ऐड कर रही हूँ। तो किसी ने मुझे कमेंट में बोला था कि आप जो चिकन मसाला बनाते हो उसका कलर बहुत अच्छा आता है और हम लोग बनाते तो अच्छा नहीं आता। तो यहाँ पर ही मैंने सनराइज़ का कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ करती हूँ, इसी से कलर अच्छा आता है। और अब मैं इसमें ऐड की हूँ आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और एक छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। और यहाँ पर ही मसाला को अच्छे से मैं हाथ से मिक्स कर ले रही हूँ। तो आप चाहे चम्मच से भी मिक्स कर सकते हो, तो फ़िलहाल मैं यहाँ पे हाथ से मिक्स कर ले रही हूँ। तो यहाँ पर ही चिकन और मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसे 30 मिनट के लिए ढक के मैरिनेट होने के लिए छोड़ दूँगी। आखिर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप एक घंटे के लिए भी मैरिनेट कर सकते हो चिकन को। तो यहाँ पर ही मैं कढ़ाई में सरसों का तेल ऐड की हूँ। तकरीबन 80 ग्राम मैंने सरसों का तेल ऐड किया कढ़ाई में। तेल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें दो तेज़पत्ता ऐड की हूँ और दो लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च और दो दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और तीन लौंग मैंने इसमें ऐड किया है। बड़ी इलायची को मैंने इसमें खोल के डाला है, तो जब भी आप बड़ी इलायची डालिएगा उसका मुंह को थोड़ा खोल दीजिएगा। तो यहाँ पर ही हम मसाला को अच्छे से हल्का सा फ्राई कर ले रहे हैं। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो यहाँ पर ही मैंने दो बड़े साइज़ का प्याज लिया था और इसे एकदम पतले पतले स्लाइसेस में मैंने चॉप कर लिया है। प्याज को चलाते हुए हाई फ्लेम में फ्राई करना है। जब तक कलर इसका लाइट गोल्डन ब्राउन ना आ जाए तब तक के लिए इसे चलाते हुए फ्राई करना है। तो यहाँ पर ही आप देख सकते हो प्याज का कलर हल्का सा चेंज हुआ है। बस थोड़ा सा और इसे फ्राई करेंगे तो इसका कलर लाइट गोल्डन ब्राउन आ जाएगा। तो यहाँ पर ही आप देख सकते हो अब परफेक्ट कलर आ चुका है। अब मैं इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर दूँगी जो पहले से मैं मैरिनेट करके रखी थी। और फिर इसे तुरंत चलाएंगे, नहीं तो प्याज जो नीचे है ना वो जल जाएगा, क्योंकि गैस का फ्लेम ऑन है। तो तुरंत चला के इसे अच्छे से अलट पलट कर लेंगे प्याज के साथ और मसाला को, चिकन को। तो यहाँ पर ही मैंने जो बर्तन में चिकन को मैरिनेट किया था उसमें थोड़ा मसाला लगा हुआ था और मैंने इसमें थोड़ा सा पानी दे के वो मसाला वाला पानी भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो आप भी जब बनाएं तो ऐसा ही कीजिएगा, कुछ भी वेस्ट मत कीजिएगा। तो यहाँ पर ही हम इसे हाई फ्लेम में चलाते हुए भून लेंगे। इससे क्या होगा, अदरक लहसुन का जो कच्चा स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगा। तो ज़्यादा नहीं, बस दो से तीन मिनट के लिए इसे चलाते हुए भूनना है। तो यहाँ पर ये भुना चुका है। अब मैं इसे लो फ्लेम में ढक के पाँच मिनट के लिए कुक होने के लिए छोड़ दूँगी।
तो यहाँ पर ही हमारा पाँच मिनट हो चुका है। अब हम चिकन को अच्छे से चला लेंगे, नहीं तो मसाला जल जाएगा। और अच्छे से चलाने के बाद अब इसमें और हम मसाला ऐड करेंगे। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच भर के धनिया पाउडर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। तो ये सब मसाला डालने के बाद हम इसे फिर से तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम में चलाते हुए भूनेंगे। तो मसाला जितना अच्छे से भुनाएगा आपका जो सालन है चिकन भुना मसाला, ये उतना ही अच्छा बन के तैयार होता है और उतना ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो ये बात का आप लोग ज़रूर ध्यान दीजिएगा, मसाला को अच्छे से भुनिएगा। तो यहाँ पर ही आप देख सकते हैं हमारा मसाला बहुत ही अच्छे से भुना चुका है और पूरा ऑयल छोड़ दिया। तो मसाला जब भी भुनिएगा तो आपको समझ में कैसे आएगा आपका मसाला अच्छे से भुनाया है कि नहीं। तो मसाला में जब ऑयल छोड़ दे और पानी सूख जाए तो समझ लीजिए मसाला अच्छे से भुना चुका है। तो यहाँ पर ही मैंने एक कप पानी डाला है। तो बहुत कोई एक कप नहीं समझते, कमेंट में बोलते चाय का कप वाला एक कप, चाय का कप वाला एक कप नहीं, ये दूसरा कप है। तो आप 250 ml भी पानी डाल सकते हो और 250 ml भी आपको नहीं समझ में आ रहा तो एक गिलास पानी जो होता है एक कप के बराबर होता है। तो आप वो भी कर सकते हो, एक गिलास से नाप के डाल सकते हो। तो अब हम इसे लो फ्लेम में पंद्रह मिनट के लिए कुक होने के लिए छोड़ देंगे और बीच में एक बार चलाना है, नहीं तो सालन जल जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो यहाँ पर ही हमारा चिकन कुक होए हुए पंद्रह मिनट हो चुका है और इसे मैंने बीच बीच में एक बार चलाया भी था। तो जब भी आप बनाएं इसे, जब भी लो फ्लेम में कुक कीजिएगा तो बीच में एक बार ज़रूर चलाइएगा, नहीं तो क्या होगा आपका चिकन जल जाएगा। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे नमक कम लग रहा है इसीलिए। तो जब भी आप बनाएं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। तो नमक डाला है, इसे हम अच्छे से चला ले रहे हैं, नमक मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। तो पहले भी गरम मसाला ऐड किया था, इसीलिए अभी हम आधा छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड किए हैं इसमें। और इसे अच्छे से चला ले रहे हैं और इसे दो मिनट कुक कर लेंगे क्योंकि इसमें मैंने गरम मसाला डाला है और गरम मसाला का फ्लेवर चिकन में अच्छे से चले जाए, तो इसीलिए इसे और दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे। तो दो मिनट बाद फिर गैस बंद कर देना है। तो रेडी हो चुका है चिकन भुना मसाला बिहारी स्टाइल में। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ऐसी ही रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेसिपी अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा। Thank you for.